अगर आपके मन में मानाव सेवा का भाव है और सेवा के साथ ही इस शेत्र में करियर को तलाश रहे है तो आपके लिए खुश खबरी है नर्सिंग असिस्टंट या ने नर्सिंग सहाइक के तोर पर भी आप अपना करियर बना सकते है यह हकोर्साप के लिए नए रास्ते खुलता है हिल्फ फिटनेस को लेकर लोगों में बढ़ती जगरुपता के मद्दे नजर नर्सिंग असिस्टन्ट या नर्सिंग सहाइक के आउसरों की कोई कमी नहीं है धहरे और अनुसाशन के दायरे में रहते हुए नर्सिंग सहाइक की टीम भावना के दाथ काम करना होता है अपने देश के अलावा विदेश में भी नर्सिंग असिस्टन्ट की काफी डिमांड है बता और नर्सिंग असिस्टन्ट आप किसी भी अस्पताल नर्सिंग होंग क्लिनिक हिल्ज डिपार्मेंट पुनर्वास गुरुह, मिल्ट्री ठिकानो, इंडस्ट्रियल हाउसेस, कारखाने, रेलवे, पब्लिक सेक्टर, मेडिकल डिपार्मेंट में और ट्रेनिंग इंस्ट्ट में भी काम करने का आउसर राप्त कर सकते हैं नर्सिंग असिस्टंट को सहायक के रुप में भी जाना जाता है, मेडिकल का ऐसा कोई शेत्र नहीं है, जहाँ नर्सिंग सहायक की जरूरत नहीं होती है, यदि आप में भी सेवा का जज़बा है, तो आप इस शेत्र में अपना करियर बना सकते हैं नर्सिंग असिस्टेंट को रोगी की देखभल कैसे करे उसके लिए विवभरिक नयान होना जरूरी है साथ ही सेवा का भाव जज़बा होना भी जरूरी है सववाद में कुशलता हो, शान्त सभाव हो और भी बहतर है इसके अलावा समय का प्रवन्दन रखना भी जरूरी है जो लड़किये और लड़किया सोशल वर्क को करियर के रुप में अपनाना चाहते हैं उनके लिए यह एक बहतरिन विकल्प हो सकता है आजकल जितनी तेजी से तेल सेक्टर का विकास हो रहा है उसमें असीम संभावना के द्वार खुलने लगे है नर्सिंग असिस्टेंट के लिए निवनेतम योग्यता दसवी पास है मुख्य योग्यता मरीश की देखभल करते आना चाहिए भील्चेर, स्ट्रेचर, केथेटर, आदियोप करनों का ध्यान होना भी जरूरी है नर्सिंग को लेकर आप किसी भी तरह के कोर्स के लिए मानर्सिंग स्कुन पिरोला में आकर जानकरी प्राप्त कर सकते है अधिक जानकरी के लिए हमी संपर्प करें